हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका D Saraswati academy YouTube channel में। आज का प्रश्न इतिहास class 10 के एक चैप्टर औद्योगिकरण का युग से है। प्रश्न उत्तर जानने से पहले वीडियो को Like और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना। प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारतीय बुनकरों से सूती और रेशमी कपड़े की नियमित आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए क्या किया? इसका उत्तर है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारतीय बुनकरों से सूती और रेशमी कपड़े की नियमित आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए कई कदम उठाए। सबसे पहले कंपनी ने बुनकरों पर अपने कपड़े बेचने का दबाव डाला और उन्हें मजबूर किया कि वे सिर्फ कंपनी को ही अपना कपड़ा बेचें। इसके लिए बुनकरों को एडवांस में पैसा दिया जाता था ताकि वे दूसरी जगह कपड़ा ना बेच सकें। कंपनी ने बुनकरों से सस्ते दामों पर कपड़ा खरीदने की कोशिश की, जिससे बुनकरों का मुनाफा बहुत कम हो गया। इसके अलावा कंपनी ने अपने एजेंटों को बुनकरों पर नजर रखने के लिए नियुक्त किया, जो यह सुनिश्चित करते थे कि बुनकर कंपनी को ही कपड़ा बेचें। अगर बुनकर कंपनी के नियमों का पालन नहीं करते तो उन्हें दंडित भी किया जाता था। इस तरह ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारतीय बुनकरों पर नियंत्रण किया और उन्हें कंपनी के अनुसार काम करने पर मजबूर कर दिया। तो यही था इस प्रश्न का उत्तर। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को Like और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना और अपने सबसे बेस्ट फ्रेंड को ये वीडियो जरूर शेयर करना। और अगर कोई प्रश्न पूछना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।